अस्सलाम वालेकुम। चैनल Zaika Dilli 6 में आज हम करेंगे एक तरह का जादू। क्या चीज़ है ये? ये dahi है। मैं इस पोट को पूरा उल्टा भी कर दूंगी अभी आपके सामने, जब भी हमारी dahi बिल्कुल इसी तरह की रहेगी। ये देखें, पूरा उल्टा कर दिया। ये रेस की तली। सिर्फ मैंने ये इसकी थिकनेस आपको दिखाने के लिए करी है कि ये कितनी गाढ़ी dahi है। एक और जादू करते हैं। हमने ये एक किलो का ये डोंगा ले लिया है, यहाँ रख देते हैं और इसमें डालते हैं हम पानी। पूरा एक लीटर पानी डालेंगे हम इसके अंदर। बहुत से बंदे कहते हैं कि खुद ही तारीफ़ कर रही हैं, कोई अच्छा काम करते हैं तो तारीफ़ ऑलरेडी खुद ही निकल जाती है, क्योंकि वो चीज़ हमें दिख रही होती है। तो ये एक लीटर की चीज़ भी आप यूं रखेंगे तो ये dahi के अंदर नहीं जा रहा। एक तरह का मतलब अपना ये कुकिंग का जादू। अब ये थोड़ा इस तरह का जादू हो गया, पोट भी उल्टा करके दिखा दिया, लेकिन अब दिखाते हैं हम आपको ये कट करके। पहले तो मैं आपको इसकी मलाई दिखाऊंगी कि कितनी अच्छी और कितनी मोटी ये मलाई होती है, फिर उसके बाद मैं आपको dahi दिखाऊंगी। क्योंकि अक्सर क्या होता है, हम इसकी मलाई हटाते हैं और जो घी निकालने वाली मलाई होती है हम इसको उसमें डाल देते हैं। लेकिन आज मैं इस वाली रेसिपी के बाद आपको देने वाली हूँ एक एकदम परफेक्ट वाली dahi की लस्सी की रेसिपी। तो मुझे जितनी मलाई के बड़े-बड़े पीसेस चाहिए, क्योंकि आप ज़रा सी मलाई उठाएंगे तो पूरी मलाई आ जाएगी। मैं इस तरह से कट लगा दूंगी तो बस ये एक एक पीस मैं फिर उठा सकूंगी। बस इस तरह से ये देखें, एक एक पीस उठाना है आपको और आप ये इस तरह से रख देंगे तो ये रहेगा बहुत अच्छा। ये तो हो गया वो मेरा वाला काम जो मुझे करना है, लेकिन मैं आपको दिखाती हूँ इसकी थिकनेस। तो मैं क्या करती हूँ, जो ये पीस मुझे बाद में चाहिए तो मैं इस तरह से इसको घुमा देती हूँ, इसकी ज़रूरत मुझे बाद में पड़ेगी। तो अब हम आपको दिखाते हैं हमारी ये गाढ़ी वाली dahi. यकीन जानिए ये इतनी आसान रेसिपी होती है कि इसको कोई भी बासानी बना लेगा। कोई कहता है रोटी से मोटी, मैं कहती हूँ ये और भी ज्यादा थिक आप मलाई देख सकते हैं, बहुत ज्यादा अच्छी और एकदम लाजवाब है ना। इसको मैं साइड कर देती हूँ। अब आपको दिखाती हूँ मलाई हटाने के बाद dahi की थिकनेस। इस तरह की dahi एकदम लाजवाब वाली, एकदम बढ़िया वाली। इस तरह से आप इसको पकड़े रहेंगे, गिरने का कोई मतलब ही नहीं। एकदम बर्फी की तरह पीसेस आप इसके कट कर सकते हैं। थिक, एकदम खुशबूदार और घर की जमी हुई। और आप इसको तीन से चार दिन फ्रिज में रखेंगे तो भी ये बिल्कुल सही रहने वाली है। यहाँ पानी का कोई मतलब ही नहीं है। कब होगा? जब हमारी ट्रिक के साथ आप बनाएंगे। कुछ भी नहीं डालना है इसके अंदर, इसमें कुछ डालना ही नहीं है, यही इसकी ट्रिक है। कहते हैं वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसको बनाना शुरू करते हैं। बिल्कुल सौ दो सौ नहीं बल्कि हजारों साल पहले किस तरह से dahi जमाई जाती थी, बिल्कुल उस तरीके से, बहुत आसान है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी तरह की रेसिपीज देखने के लिए। तो इसको बनाना शुरू करते हैं, जो इसमें कुछ भी नहीं करना है, लेकिन हाँ टिप्स और ट्रिक्स तो इसमें हैं।
तो ये इतनी गाढ़ी dahi Jamane के लिए बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है। सबसे पहले तो आपको भैंस का यानी कि थोड़ा गाढ़ा दूध लेना होता है, उसमें पानी नहीं डालेंगे तो dahi बहुत टाइट जमेगी। पानी वाला दूध होगा dahi तो जम जाएगी, लेकिन बहुत ज़्यादा वो टाइट नहीं होगी। तो आप देख सकते हैं मेरे पास ये 2 लीटर दूध है जिसको मैंने उबाल आने दिया है मीडियम फ्लेम पर, लेकिन उबाल आने के बाद भी मैं इसको मीडियम फ्लेम पर इस तरह से पकाऊंगी। 4 से 5 मिनट के लिए मैं इसको पकाऊंगी। इससे बहुत गाढ़ा dahi जमेगा। तो हम इसको 4 से 5 मिनट उबाल आने देते हैं, यानी इस तरह से हम इस तरह का उबाल आते हुए 4 से 5 मिनट हो गई हैं।
दूध में इसको पकने
मीडियम और स्लो के जो बीच का फ्लेम होता है उस पर मैंने उबाल आने दिया है। फुल फ्लेम होगा तो दूर, दूध बाहर आ जाएगा, बहुत ज्यादा स्लो होगा तो इस तरह का उबाल नहीं आएगा। भारी तली का बर्तन लेंगे तो सही रहेगा, हल्की तली का बर्तन लेंगे तो गाढ़ा दूध है, नीचे जलने की आ सकती है। एहतियातन आपको भारी तली का बर्तन ही लेना है। 4 से 5 मिनट के बाद अब मैंने इसका फ्लेम बंद कर दिया है। 4 से 5 मिनट इस तरह का उबाल आना चाहिए। उबाल आने के बाद की टाइमिंग मैंने आपको बता दी है। इसके बाद हमें इसको दूध को साइड रख देना है, इसको ठंडा होने देना है। बहुत ध्यान रखना है कि बहुत ज्यादा ठंडा दूध हो जाएगा, रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा, आपका गाढ़ा dahi नहीं जमेगा। बहुत तेज गर्म में आप एकदम से इसमें dahi डाल देंगे, फटाफटा dahi हो जाएगा। जब आप इसको काटेंगे dahi थोड़ा अलग आएगा और उसके साथ साथ वो पानी आएगा, वो भी dahi Jamane का सही तरीका नहीं है। वैसे तो पूरा इसका जो टेम्परेचर नापते हैं वो हल्की सी उंगली डालकर नापते हैं कि उसमें हम उंगली रखें तो रखी नहीं जानी चाहिए, बस इतना होना चाहिए कि हम उंगली डालें और एकदम निकाल लें, डालें और निकाल लें, उस तरह का टेम्परेचर होना चाहिए। तो अभी हम इसको साइड छोड़ते हैं। जैसे ही ये आता है इसमें dahi डालने का टाइम तो मैं आपको दिखाती हूँ। वो 20 मिनट के करीब हो गया है। अब हम क्या करते हैं, हमारे पास dahi है, उसमें से मैं ले लेती हूँ 2 टेबल स्पून भर के dahi. इसमें खाली dahi का पानी लिया जा सकता है, तो मैंने ये इसमें ये dahi डाल ली है। इसमें मलाई का पीस था जो मैंने हटा दिया है। आप देख सकते हैं इसमें dahi है। हल्का सा मैं इसको इस तरह से यूं हिलाऊंगी। जितना dahi है उससे 4 गुना इसमें हमें पानी डालना है। खाली dahi का जो पानी होता है वो भी ले सकते हैं। अच्छा ये होगा, यानी कि बहुत ज्यादा खट्टा या फ्रेश ये वाला dahi नहीं होगा और अच्छा होगा मीठा, उसी से आपकी dahi भी बहुत अच्छी जमेगी। बहुत पुराना dahi होगा 2-3 दिन का, बहुत अच्छी dahi नहीं जमेगी, बहुत बुरी dahi जमेगी आपकी। ये बहुत अच्छा होना चाहिए आपका dahi. इसको जामुन कहते हैं। तो इसका जामुन तैयार करने के लिए जितनी dahi है उससे 4 गुना मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। dahi पतली है तो उससे डबल पानी डाल दीजिए। इसको इस तरह से हमें मिक्स करना है।
इसको सिर्फ इसलिए डालते हैं, पानी डाल के dahi डालेंगे तो एक कोने पर जाएगा, इस तरह से पानी डालेंगे तो वो पूरे में इस तरह से फैल जाएगा और आपका थिक dahi जमेगा। मैं इसको साइड रखती हूँ। तो आप इसमें साइड में उंगली डाल के देख सकते हैं या फिर इस साइड से ये पोट इस तरह टच कर सकते हैं। पोट ऐसा होना चाहिए जैसे कि इस तरह हाथ लगाएं लेकिन वहां पर ठहर नहीं पाए हाथ, इतना गर्म, यानी कि थोड़ा तेज गर्म, आप समझ सकते हैं, इतना गर्म होना चाहिए। या फिर टाइम के हिसाब से देखें तो मैंने इसको छोड़ दिया था 25 से 26 मिनट और उसके बाद मैं इसमें अब जाम लगाऊंगी। बहुत ज़्यादा इसको हिलाने झुलाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, बस एक साइड से इस तरह से गैप कर लें। हमने dahi और पानी लिया है, एक बार और हिलाऊंगी और इसको मैं यहाँ पर डाल दूंगी। इसमें पानी है इसलिए ये पूरे में इस तरह से फैलेगा, बिल्कुल इस तरह से हम इसको छोड़ देंगे। आप चाहें तो कोई छन्नी वाली चीज से इसको ढक सकते हैं। वैसा आप ऐसी प्लेट जिसके अंदर एयर न जाए, ऐसी प्लेट इसके ऊपर नहीं ढकनी है आपको। या तो इसी तरह से छोड़ दें या फिर किसी कपड़े से, बहुत बारीक कपड़े से ढक दें, या फिर इसी तरह छोड़ेंगे तो अच्छा dahi जमेगा।
हमने इसको फ्रेश दूध के साथ बनाया है, लेकिन इसको बचे हुए दूध के साथ भी जमाया जा सकता है dahi को। अब बस एक ही काम करना है, 8 से 10 घंटे इसको रूम टेम्परेचर पे छोड़ना है। जब ये सेट हो जाए, आप देखें पोट को हिलाकर, उसके बाद आप छोड़ दें 3 से 4 घंटे के लिए फ्रिज के अंदर। उसके बाद मिलेगा आपको एकदम थिक वाला बढ़िया dahi. 8 से 10 घंटे रूम टेम्परेचर पर छोड़ा है, 3 से 4 घंटे फ्रिज में छोड़ने के बाद का रिजल्ट ये रहा।
कैसी लगी आपको ये हमारी थिक वाली dahi की रेसिपी? कब ट्राई करेंगे? फीडबैक देना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। फिर से आते हैं आपके लिए न्यू रेसिपी लेकर, लेकिन इसके फौरन बाद मैं बनाने वाली हूँ एकदम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ, जैसा कि हलवाई बनाते हैं dahi की लस्सी, वो रेसिपी भी आप ज़रूर देखिएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर से आते हैं आपके लिए कोई न्यू रेसिपी लेकर। इतने टाइम के लिए अल्लाह हाफिज़।